Kavita gana ga chukegi, इस सेंटेंस को इंग्लिश में translate करेंगे आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों, जिस भी हिंदी सेंटेंस के अंत में चुकेगा, चुकेगी आए, वो futureperfect tense के नियम से translate होता है इंग्लिश में। और ये सेंटेंस futureperfect का अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो futureperfect tense के अफर्मेटिव सेंटेंस को इंग्लिश में translate करने का नियम होता है, पहले सब्जेक्ट लिखते हैं और इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है कविता, यानी एक नाम है तो पहले कविता लिखेंगे। उसके बाद शैल या विल हैव में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब लिखना है। तो यहाँ पे विल हैव रहेगा तो कविता के बाद लिखेंगे विल हैव, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखना है। और इस सेंटेंस का वर्ब है गाना गाना, तो गाना को इंग्लिश में सिंग कहते हैं। सिंग का थर्ड फॉर्म होता है संग। उसके बाद जो भी अदर वर्ड अदर ऑब्जेक्ट है, तो इसमें है कि गाना एक ऑब्जेक्ट के रूप में यहाँ पे हो जाएगा ए सॉन्ग। Kavita gana ga chukegi, इस सेंटेंस की इंग्लिश होती है Kavita will have sung a song. Kavita will have sung a song. तो दोस्तों, ऐसे ही और भी hindi to english translation video देखने के लिए इस चैनल की playlist में जाएं। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही रोज़ाना translation सीखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।